Hello friends, welcome to my YouTube channel learn by Sonu Sharma. आज इस वीडियो में हम जानेंगे कुछ इम्पोर्टेंट क्वेश्चन जो short हैं, जो एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं वन वर्ड के तौर पर भी और short के तौर पर भी। तो इसके लिए अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और इस वीडियो को लाइक कर दें। तो टेन ए दे रखा है हमें, गिवन है टेन ए बराबर वन, टेन बी बराबर रूट तीन, देन फाइंड करना cos A into cos B minus का sine into sine B. Solution देख लेते हैं, गिवन लिख लिया। अब टेन ए की वैल्यू वन में टेन फोर्टी फाइव की वैल्यू होती है, तो ये ए बराबर फोर्टी फाइव डिग्री आ गया, क्योंकि टेन से टेन कैंसिल हो गया, ए बराबर फोर्टी फाइव डिग्री। अब टेन भी दे रखा है हमें रूट थ्री, रूट थ्री। अब रूट थ्री वैल्यू होती है टेन में टेन सिक्सटी डिग्री की, टेन सिक्सटी डिग्री। अब बी का जो आया वो आया सिक्सटी डिग्री, ए बराबर फोर्टी फाइव डिग्री, बी बराबर सिक्सटी डिग्री। अब हमें ये cos A into cos B minus का साइन इंटू साइन बी, अब इसमें ए और बी की हमें वैल्यू मिल गई है, हम ए और बी की वैल्यू लगा देंगे जो जो एंगल आए हैं हमारे। अब कॉस ए की वैल्यू फोर्टी फाइव लगा देंगे, cos forty five degree into cos B means cos sixty degree, cos sixty degree minus sine forty five degree into sine sixty degree. अब हम जानते हैं कॉस फोर्टी फाइव डिग्री की वैल्यू टेबल में होती है, TRIGONOMETRY टेबल के हिसाब से वन अपॉन रूट टू होती है, और कॉस सिक्सटी डिग्री की वैल्यू वन अपॉन टू होती है, माइनस साइन फोर्टी फाइव की डिग्री की वैल्यू होती है one upon root two into sine sixty की वैल्यू होती है root three upon two, root three upon two. अब इनकी मल्टीप्लाई कर देंगे, one into one one upon two root two minus का रूट थ्री, दो से दो रूट दो हो जाएगा ये। अब एलसीएम ले लेंगे इसका, तो टू रूट टू एलसीएम आ जाएगा और ऊपर बचेगा वन माइनस का रूट थ्री, यही इसका आंसर हो जाएगा। ये इसका आंसर हो गया। अब इसका अगला क्वेश्चन है question number second, sine twenty five degree upon में cos sixty five degree plus tan twenty three degree cot sixty seven degree. तो हम जानते हैं साइन कॉस में बदल जाता है नाइन्टी पर, तो इसे कर देंगे कॉस नाइन्टी माइनस का sixty five degree upon cos sixty five degree plus ये टेन है, ten twenty five twenty three degree को हम लिख सकते हैं कॉट नाइन्टी माइनस का सिक्सटी सेवन डिग्री।
अब नीचे दे रखा है कॉट सिक्सटी सेवन डिग्री। अब इसमें ये होगा cos sixty five degree upon cos sixty five degree plus cot ये हो जाएगा सिक्सटी सेवन डिग्री अपॉन में कॉट सिक्सटी सेवन डिग्री। अब ये कैंसिल हो गए वन टाइम्स, तो ये बचा one plus one is equal to two, इसका आंसर आ गया सेकंड वाले का। अगला देख लेते हैं question number third, cos square sixty seven degree minus का साइन स्क्वायर ट्वेंटी थ्री डिग्री। तो हम जानते हैं अब कॉस को लिख लेते हैं कॉस स्क्वायर नाइन्टी माइनस का सिक्सटी सेवन डिग्री माइनस का साइन स्क्वायर ट्वेंटी थ्री डिग्री, इसे चेंज नहीं करेंगे, ट्वेंटी थ्री डिग्री लिख देंगे। अब कॉस साइन में बदल जाएगा तो इसे लिख देंगे sine, sine square twenty three degree minus का साइन स्क्वायर ट्वेंटी थ्री डिग्री। अब ये प्लस है माइनस का साइन कैंसिल हो जाएगा, इसका आंसर आएगा जीरो। थर्ड का आंसर आया जीरो। अगला देख लेते हैं question number fourth. Question number fourth है if tan two A is equal to cot A plus sixty degree, find करना है ए की वैल्यू, ए बराबर कितना। तो हमें गिवन है, लिख देते हैं given tan two A is equal to cot A plus sixty degree. अब टेन को हम जब कॉट में बदलेंगे तो ऐसे लिखेंगे कॉट नाइन्टी माइनस का two A, tan two A को कॉट नाइन्टी माइनस का टू ए हम लिख देंगे, और cot A plus sixty degree हमें दे रखा है। अब कॉट से कॉट तो हो जाएगा कैंसिल, एंगल बचे नाइन्टी माइनस का two A is equal to A plus का सिक्सटी डिग्री। अब कांस्टेंट कांस्टेंट एक तरफ और वेरिएबल वेरिएबल एक तरफ, मीन्स नाइन्टी ये उधर का साठ पॉजिटिव है तो माइनस का सिक्सटी हो जाएगा, और ये ए है और ये माइनस का टू ए प्लस का टू ए हो जाएगा। आगे देख लेते हैं, अब नाइन्टी में से सिक्सटी माइनस करेंगे तो बचेगा thirty degree is equal to ये टू ए, टू ए। अब ए और टू ए थ्री ए हो जाएगा। अब थ्री से थर्टी टेन टाइम्स कट जाएगा, A is equal to ten degree, इसका ये आंसर आ गया। अगला देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्थ, फोर्थ वाले का टेन आंसर आ गया। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है if cos two A is equal to sine A minus का फिफ्टीन डिग्री, फाइंड करना है इसमें भी ए की वैल्यू।
तो गिवन है हमें cos two A is equal to sine A minus का फिफ्टीन डिग्री। अब हम कॉस को साइन में बदलेंगे तो 90 में बदलता है, तो इसलिए लिख देंगे साइन 90 माइनस का two A cos two A को, और साइन ए माइनस का फिफ्टीन एज इट इज लिख लेंगे। अब साइन और साइन दे रखा है तो साइन और साइन कैंसिल हो जाएंगे, 90 माइनस का टू ए ये एंगल आ गया और ए माइनस का फिफ्टीन के बराबर होगा। कांस्टेंट कांस्टेंट एक तरफ, वेरिएबल वेरिएबल एक तरफ, 90 उधर से 15 माइनस का प्लस में हो जाएगा, ये टू ए माइनस का उधर जाकर प्लस का हो जाएगा, तो 90 प्लस का 15 is equal to A plus का टू ए, तो ये हो जाएगा one one five is equal to three A, एक सौ पंद्रह बराबर का थ्री ए। अब ए बराबर का एक सौ पंद्रह अपॉन में तीन, तो ए इज इक्वल टू, ये गलत हो गया, यहाँ पे 90 प्लस फिफ्टीन है, 90 प्लस फिफ्टीन है, ये कट कर देंगे, इरेज कर देता हूँ, ये 90 प्लस फिफ्टीन होगा one zero five, one hundred five लिख देंगे, one hundred five is equal to का थ्री ए। अब ये रेस कर दे रहा हूँ, अब ये इसे कैंसिल करेंगे तो वन जीरो फाइव अपॉन में थ्री, तो ए थ्री जा नाइन और फाइव जा फिफ्टीन, थर्टी फाइव डिग्री ए की वैल्यू आ गई। अगला क्वेश्चन है question number six, if tan three x plus का thirty degree is equal to one given है, तो हमें इसमें फाइंड करना है एक्स की वैल्यू बराबर कितनी होगी। तो लिख लेंगे given tan three x plus thirty degree is equal to one, और हम टेन की वैल्यू वन जानते हैं, फोर्टी फाइव डिग्री की वैल्यू होती है, वन की वन टेन में फोर्टी फाइव डिग्री की वैल्यू होती है, तो थ्री एक्स प्लस का थ्री, टेन से टेन कैंसिल हो जाएगा, फिर एंगल बचेंगे थ्री एक्स प्लस का thirty is equal to forty five, और थ्री एक्स बराबर का फोर्टी फाइव, ये थर्टी प्लस है उधर जाकर माइनस का हो जाएगा, तो एक्स बराबर का फिफ्टीन अपॉन थ्री और एक्स बराबर का फाइव, इसका आंसर आ गया फाइव डिग्री सिक्स्थ वाले का। अगला देख लेते हैं question number seventh, if sine A is equal to cos B then find करना है A plus B is equal to कितना। तो सॉल्यूशन देख लेते हैं, हमें गिवन है sine A is equal to cos B अब हम जब साइन को कॉस में बदलेंगे तो 90 पे बदलता है, तो इसे लिख देंगे कॉस 90 माइनस का ए और कॉस भी एज it is लिख लेंगे। अब कॉस से कॉस कैंसिल हो जाएगा, एंगल बचे हमारे 90 माइनस का A is equal to V. तो ए प्लस बी सॉल्व करने के बाद 90 डिग्री आ जाएगा, तो ए प्लस बी बराबर का 90 डिग्री, यही इसका आंसर है। अगला देख लेते हैं question number eighth. If sine theta is equal to cos theta then find the value of two tan theta plus cos square theta. तो हमें क्या गिवन है, given sine theta is equal to cos theta. अब साइन हम जानते हैं कॉस में बदल जाता है, अभी लिख लेंगे ऐसे ही cos 45 degree is equal to, ये गलत हो गया, इसे कट कर देंगे, ये ऐसे नहीं होगा, ये इस हिसाब से होगा कि इसकी वैल्यू चेंज करनी पड़ेगी। साइन की वैल्यू चेंज कर कर कॉस में करनी है, पहले साइन की वैल्यू कॉस में कर लेंगे, और कॉस में कब होती है 90 माइनस थीटा पर, तो ये हो जाएगा बराबर cos theta as it is लिख लेंगे। अब ये कॉस से कॉस कैंसिल हो जाएगा, 90 माइनस का थीटा बचेगा बराबर थीटा। अब माइनस का थीटा उधर जाकर प्लस का थीटा हो जाएगा, तो टू थीटा हो जाएगा बराबर 90, तो थीटा आ गया हमारा 45 डिग्री। अब थीटा की वैल्यू जो हमें फाइंड करना है उसमें लगा देंगे, now value of two tan theta plus cos square theta, तो two tan forty five degree theta की वैल्यू है plus cos square forty five degree. अब two into tan forty five की वैल्यू होती है one plus cos forty five degree की वैल्यू होती है वन अपॉन रूट टू, इसका हो जाएगा स्क्वायर। अब ये टू इंटू वन टू और वन का स्क्वायर वन और टू रूट टू का स्क्वायर टू। अब इसका एलसीएम लेके आंसर निकालेंगे तो फाइव अपॉन टू इसका आंसर आ जाएगा फाइव अपॉन टू। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, question number ninth. Two tan thirty degree upon में वन माइनस का tan square thirty degree is equal to कितना फाइंड करना है हमें, तो लिख लेते हैं। गिवन क्या दे रखा है, two tan thirty degree one minus का अपॉन में वन माइनस का टेन स्क्वायर थर्टी डिग्री। अब टू इंटू टेन थर्टी की वैल्यू होती है वन अपॉन में रूट थ्री और वन और टेन थर्टी की value one upon root three, लेकिन यहाँ पर हमें स्क्वायर दे रखा है तो स्क्वायर लगा देंगे। अब इसकी मल्टीप्लाई करेंगे तो टू अपॉन रूट थ्री हो जाएगा और वन माइनस का वन का स्क्वायर वन और रूट थ्री का स्क्वायर थ्री। अब टू अपॉन रूट थ्री, अब थ्री का एलसीएम ले लेंगे तो ये हो जाएगा अपॉन में थ्री, ये हो जाएगा थ्री माइनस वन बराबर two upon root three into, अब इसे भिन्न को सॉल्व करेंगे तो इसे लिख देंगे हम थ्री अपॉन में टू, थ्री माइनस का वन टू आ जाएगा, तो टू से टू कैंसिल हो गया और थ्री को हम ऐसे लिख सकते हैं रूट थ्री इंटू का रूट थ्री अपॉन में क्या दे रखा है हमें रूट थ्री, तो रूट थ्री से रूट थ्री कैंसिल हो गया और रूट थ्री इसका आंसर आ गया, नाइन्थ वाले का आंसर रूट थ्री आ गया। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर टेंथ गिवन है वन माइनस का tan square forty five degree upon one minus one plus का फोर्टी फाइव डिग्री, स्क्वायर है दोनों पर बराबर क्या, ए की वैल्यू दे रखी है जीरो, बी दे रखा है वन, सी दे रखा है sine forty five degree, D दे रखा है साइन सिक्सटी। तो देख लेते हैं सॉल्व कर कर, गिवन लिख देते हैं जो है हमें वन माइनस का tan square forty five degree upon में वन प्लस का tan square forty five degree. अब वन माइनस का टेन फोर्टी फाइव की डिग्री की वैल्यू होती है वन, तो लगा देंगे वन प्लस का वन का स्क्वायर, तो वन माइनस वन ऊपर हो जाएगा और वन और वन टू हो जाएगा, ये जीरो अपॉन टू हो जाएगा बराबर जीरो। इसका आंसर जो आ गया वो जीरो आ गया, यानी option A is correct, option A correct है। ऐसी और भी वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thanks for watching my videos.